हेलो एवरीवन, स्वागत है आप लोगों का मेरी यूटूब चैनल LWD जॉप में दसमग्र सिक्षा डिपार्टमेंट ऑफ स्कूल एजुकेशन की तरफ से ओनलाइन एप्लिकेशन मांगे जा रहे हैं पोस्ट आफ प्रिंसिपल के लिए पीजीटी के लिए इसके अलावा टीजीटी फिजिकल एजुकेशन टीचर अकाउंट की वेकैंशिय है तक होस्टल वार्डन की वेकैंसिय है salary आप लोगों को thumbnail में नजर आ ही रही है साथ में residence भी जो है free available होगा इसमें कोई परिक्षा कोई interview नहीं होगा purely merit से selection होने वाला है 604 पदों पर ये vacancy है teaching and non-teaching staff के लिए type 3 and type 4 kgvv से ये vacancy जारी की गई है चलिए देख लेते हैं official website पर जाके आप लोगों को सारी चीज़ें वहीं पर देखने को मिलेगी notification कैसे जो है application form fill करना है post wise जो है कौन-कौन से subject की vacancy है क्योंकि काफी subject में vacancy आई हुई है और सभी subject में qualification जो है देखने वाले हैं सबसे पहले जो है recruitment notice number 1 है और यह 23 सितंबा 2024 को जारी किया गया है दसमगर सिक्षा department of school education की तरफ से यह सभी post है और इसमें दो तरीके के जो है कस्तूर्वा गांदी बाली का विद्धाले में vacancy है केवल woman candidate ही जो है यहाँ पर आविदन कर सकती है एक तो इसमें जो teaching non-teaching post में 352 पदों पर जब vacancy है तो type 3 kgvv है और दूसरा 145 पदों पर जो vacancy है यह type 4 कस्तूर्वा गांदी बाली का विद्धाले से vacancy है ठीक है तो यहाँ पर जो है district wise इनको बाटा गया है total number of vacancy 604 age limit यहाँ पर देखें यहाँ पर जो age है 42 year है general category के लिए SCST, BC, EWS candidate के लिए जो maximum age limit है वो 47 year है PWVD candidate की जो उम्र है 52 year है और जो ex-serviceman woman है जो की इन विद्धालों में पहले से पढ़ा रही है तो उनकी जो है 45 year है qualification जो है यहाँ पर प्रिंसिपल की post के लिए post graduate होना होगा 50% marks के साथ में category wise छूट तो है ही general category को कितना चाहिए वो मैं आप लोगों को बता देती हूँ प्रिंसिपल की post के लिए post graduation की degree किसी भी subject से साथ में B.Ed या फिर M.Ed M.E. Education यानि M.Ed ठीक है इसमें भी 50% marks होने चाहिए P.G.T के लिए गर आप apply करेंगे तो Master degree 50% marks के साथ में category wise अब को छूट है ही P.G.T English की vacancy है P.G.T Civics की है P.G.T Commerce की vacancy है तो post graduate teachers में Master degree 50% marks के साथ में B.Ed मांग रहे हैं या नहीं अब हम देख लेंगे बाकि यहाँ पर जो है आपका Master degree इंग्लिस में, Civics में, Commerce में या Economics की vacancy है Maths की, Vigics की है Chemistry में है vacancy Botany की, Zoology की और साथ में जो है B.Ed compulsory है ठीक है तो B.Ed आपका चाहिए Master degree के साथ में B.Ed post graduate teachers के लिए इसमें जो है P.G.T Accounting and Textation की P.G.T C.E. P.G.T. P.S.T.T. की, बहुत सारे जो है subject है MLT की है M.P.S.W. की है G.E.F.C. की है ठीक है तो आप ये तो देख लेंगे कि MLT यानि कि MBBS या BHMA या BAMS वाले Pharmacy वाले या MSC Microbiology वाले Biochemistry वाले और M.P.S.W. का मतलब है कि जो B.S.C. नर्सिंग की पोस्ट के लिए ठीक है उसके बाद Contract to Residential Teacher यानि कि TZT की जो पोस्ट है उसमें कौन-कौन से subject है तो आपके पास जो है Graduation में 50% marks साथ में जो है B.E.D. आपके पास होना चाहिए तेलगू की वेकेंसी है हिंदी की है और भी है subject English में वेकेंसी है Mathematics में है Physical Science की वेकेंसी है Biological Science की वेकेंसी है और क्योंकि काफी subject है तो आप लोगों को notification पूर अच्छे से देखना है यदि जो भी candidate जो है यहाँ पर apply करना चाहेंगे subject में आपको बता देती हूँ Social Studies की वेकेंसी है सभी में 50% marks के साथ में ग्रैजुएशन के साथ में physical education teacher के लिए qualification मांग रहे हैं intermediate course आपका होना चाहिए आंध्र प्रदेश या फिर equivalent course recognized by board of intermediate education government of आंध्र प्रदेश 50% marks के साथ में जो भी कुछ मैंने आपको बताई है journal category के लिए बताया है क्योंकि category wise जो छूट जो है वो चाहे IUC मा हो चाहे qualification सभी में दी गई है साथ में जो है physical education teacher के लिए यहाँ पर BPA या MPA आपका होना जरूरी है warden qualification के लिए bachelor degree 50% marks के साथ में B.Ed या फिर M.Ed part-time teacher की भी vacancy है जिसमें graduation आपकी होनी चाहिए यहाँ पर B.S.C. maths वाले apply कर सकते है B.Ed या M.Ed तो आपकी जरूरी है accountant की qualification के लिए BCom या BCom computer से selection process जो है देखें selection process में इन्होंने कहा है principal और P.Z.T. के लिए weightage of marks रहेगा S.S.C. यानि 10th का 10 intermediate का 10 graduation के 20 master degree के 30 B.Ed या M.Ed के 20 marks और अगर आप पहले कस्तूर्वा गांधी बाली का विध्याले में पढ़ा रही है तो 10 marks ठीक है इस तरीके से total जो है 100 marks के आधार पर यहां पर selection होने वाला है उसी तरीके से CRT मतलब contractual residential teacher T.Z.T. की पोस्ट के लिए तो इसमें भी 10 marks intermediate के 10 marks graduation के 40 B.Ed या फिर M.Ed के आपने 30 marks service अगर आप कर रहे हैं तो उसके 10 marks हर साल का एक marks यहां पर लिखा है तो जो है maximum 10 marks आपके हो सकते है total marks जो होगे इसमें भी 100 ठीक है इसी तरीके से physical education teacher के लिए 10th 10th के 10 marks 12th के 40 marks V.P.Ed या U.Z.D.P.E. के 40 marks और अगर आपने service की है तो उसके अधिक्तम 10 marks ठीक है इस तरीके से पूरा reservation जो की आंधरप्रदेस के जो candidate है केवल उनके लिए रहेगा और salary जो है इन्होंने यहां पर लिखी है principal की post के लिए 34,139 रहेगी salary आवास की सुविदा तो है ही post graduate teachers के लिए 26,759 है contract to residential teacher के लिए 26,759 है P.E.T.K. teachers के लिए 26,759 है accountant के लिए 18,500 है warden के लिए भी इतनी ही है और part time teacher के लिए इतनी ही दी हुई है ठीक है अभी जो है पूरा notification जब पढ़ लिया है तो वहाँ पर कहीं पर नहीं लिखा कि आप जो है किसी भी राज्य के candidate है अभी दन कर सकते थे लेकिन लास्ट में बिल्कुल end में जो है इनों ने जो यह दिया है चेक लिस्ट फॉर certificate verification तो इसमें इनों ने लिखा है कि यह सारी चीज़े है जो है आपने आपके पास certificate होने चाहिए तब भी आप apply करेंगे बिल्कुल last में दिया हुआ last page 24 pages की PDF फाइल है तो 24 पर यह चीज़ दी है इनोंने starting में नहीं दी कि 10th की आपके पास माक्षीर होने चाहिए 12th की होने चाहिए graduation की, master degree की B.A.D.A.M.A.D. या W.P.A.D. M.P.A.D. जो post wise मांगा गया है diploma, wherever, diploma या degree local status certificate जो है वो यह होना चाहिए जिसे मैंने highlight कर दिया 7 नमबर पर है तो आपके पास local status certificate अंधरप्रदेश का होना चाहिए ठीक है, category का अगर आपको लाब ले रहा है तो STSC, BC candidate जो है इनके पास caste certificate होना चाहिए तो बस यह 7 नमबर पर इन्होंने जो मांग लिया है इस से साफ पता लगता है कि यहाँ पर जो है वही candidate जो है अपलाए कर सकती है जो कि आंधरप्रदेश की है ठीक है, Government of आंधरप्रदेश समगर सिक्षा के तहती है वेकेंसी है, और काफी अच्छी वेकेंसी थी है अगर इन्होंने एक लाइन नहीं लिखी होती तो बाकी राज्यो के कैनिरेट भी इसमें अपलाए कर सकती थी क्योंकि उत्रप्रदेश में जब स्टार्टिंग में वेकेंसी निकाली गई थी कस्तूर्वा में तो केवल वहाँ पर यूपी टैट मांग रहे थे ठीक है, और जिस वज़े से केवल यूपी की कैनिरेट ही अपलाई कर सकती थी लेकिन अब पर ship t exams बहीर अलाव कर दिया है यहांपके राज्य का टैट अलाव कर दिया है जिसल्वजे से भारी राज्य के ऑपर अपलाई कर सकती थी थी केवल वहाँ ठीकहित की थी तो बही पर यहांपकिन अपट्रदे 2425 Government of Andhra Pradis जैसे ही आप इस पर आते हैं तो आपको यहाँ पर सारी चीज़े वैसे ही नजर आ जाएंगी notification आप देखने के लिए click here करेंगे district wise vacancies कितनी है तो आप यहाँ देख सकते हैं teaching post और non teaching post rooster आप यहाँ देख सकते हैं payment यहाँ पर जो है बिल्कुल payment जो है आपको करना होगा 250 रुपीज जो है आपके यहाँ पर application fees मांगी जा रही है और apply करने के लिए आप लोगों को इस पर click करना है ठीक है तो बिल्कुल आप लोगों को सारी चीज़े यही मिल रही है और यह देखिए यह है तो जो भी आंतरप्रदेश की candy rate है वो अपने district में ही apply करें तो जादा सही रहेगा ठीक है तो यह पूरी information कस्तूर्वा विध्याले जिस भी राज्जी की वेकेंसी जारी होगी आप लोगों तक सूचना समय पर पहुँचेगी मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट वेकेंसी के साथ सिक्षक भरती की जितनी भी वेकेंसी आएगी बिल्कुल आप लोगों को समय पर बताई जाएगी ठैंक यू